पिछले 25 सालों से चीन एक देश के पीछे पड़ा हुआ है कि अपना खजाना हमें दे दो, भले ही किराए पर दे दो, इसके बदले हम तुम्हें इतना पैसा देंगे जितना तुमने सोचा भी नहीं होगा। और वह देश लगातार चीन को मना करते आया है। लेकिन आज पूरी दुनिया तब हैरान हो गई जब उसी देश ने उसी चीज़ को भारत को देने का ऐलान कर दिया है। जिस चीज़ के लिए वो पिछले 25 सालों से चीन को मना कर रहा था, वो चीज़ अब भारत को मिल रही है। हालांकि आप लोग सोच रहे होंगे कि वो देश अपनी सबसे कीमती चीज़ भारत को शायद इसलिए दे रहा होगा क्योंकि भारत उसे चीन से भी ज़्यादा पैसे दे रहा होगा, लेकिन ऐसा है नहीं। दरअसल वो देश भारत को ऑफर इसलिए दे रहा है क्योंकि उसे भारत का रिकॉर्ड पता है, भारत के दोस्ती निभाने का रिकॉर्ड पता है और भारत पर बहुत भरोसा है, इसलिए वो भारत के सामने ये बड़ा ऑफर रख रहा है, जबकि चीन पर उसे एक रुपए का भी भरोसा नहीं है। और इसलिए ये भारत के लिए एक बड़े सम्मान की बात है। ये बात तो आप सभी जानते ही हैं कि दुनिया में जितने भी देश हैं सबके पास एक चीज़ होती है जिसे वो अपना खजाना कहते हैं। जैसे कि अरब देशों के पास तेल और गैस है, कुछ अफ्रीकी देशों के पास सोने की खदानें हैं, वो उसे अपना खजाना कहते हैं। लेकिन बात करें भारत की तो हमारे पास ना तो तेल है और ना ही सोने के भंडार। उसी तरीके से अफ्रीका का एक देश है Egypt, उसका अपना खजाना कुछ अलग है। दरअसल दूसरे अरब देशों की तरह इसके पास ना तो तेल है और ना ही गैस के बड़े भंडार मौजूद हैं, लेकिन इसके पास एक खास चीज़ है जिसका नाम है स्वेज नहर। आपको बता दूं कि इस छोटे से नहर पर ना सिर्फ Egypt बल्कि पूरी दुनिया टिकी हुई है। दरअसल ये जो छोटा सा नहर है ये लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है और आप जानकर हैरान होंगे कि पूरी दुनिया में जितना भी व्यापार होता है उसमें से 40 से 45 परसेंट इसी स्वेज नहर से होकर गुजरता है। यानी कि आधी दुनिया का व्यापार इसी नहर पर टिका हुआ है। और इसका सबसे शानदार उदाहरण है पिछले साल हुआ एवरग्रीन क्राइसिस। आपको याद होगा ही कि एवरग्रीन नाम का एक बड़ा जहाज इस पूरी नहर के बीचों बीच आकर अटक गया था, जिससे कि पूरी दुनिया का इंपोर्ट एक्सपोर्ट ठप पड़ने लगा था और दुनिया भर में हर चीज़ के दाम बढ़ने लगे थे। दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं पर इससे बहुत बुरा ही प्रभाव पड़ा था। इससे आप समझ गए होंगे कि स्वेज नहर की कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और यहाँ तक कि Egypt की अर्थव्यवस्था में यह एक अहम रोल अदा करती है। Egypt ने इस नहर से साल 2022 में लगभग पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए भारतीय रुपए के बराबर कमाए थे। अब Egypt स्वेज नहर से और ज़्यादा कमाई करना चाहता है और इसके लिए Egypt ने जो स्वेज नहर के आसपास के इलाके हैं उनमें एक ख़ास तरीके का economic zone बनाना शुरू कर दिया है, जिससे Egypt की जीडीपी का 35 परसेंट सिर्फ स्वेज नहर से आया करेगा। लेकिन अब यह सवाल है कि इससे भारत को क्या फ़ायदा होगा।
तो हाल ही में Egypt के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह भारत आए थे और भारत ने उन्हें गणतंत्र दिवस के प्रोग्राम में मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाया था और उसके तुरंत बाद Egypt ने भारत को ये बड़ा ऑफर दे दिया है। दरअसल Egypt ने भारत को स्वेज नहर पर वो भी एक्सक्लूसिव economic zone के अंदर ज़मीन देने की बात कही है। यह बहुत बड़ी खबर है क्योंकि इसी तरीके की ज़मीन को पाने के लिए चीन लगभग पिछले 25 सालों से लगातार छटपटा रहा है, लेकिन चीन इसमें कभी कामयाब नहीं हो पाया है। चीन के इस प्रयास के पीछे का कारण है स्वेज नहर की जियोपॉलिटिकल लोकेशन, जिसका ट्रेड में काफ़ी महत्व है। जब स्वेज नहर पर चीन को सफलता नहीं मिली तो स्वेज नहर से साउथ की ओर जिबूती के पास चीन ने ज़मीन खरीदी और वहां अपना वो सैन्य बेस बना रहा है। स्वेज नहर के आसपास ही चीन अपनी प्रेजेंस बढ़ाने में लगा हुआ है, लेकिन अब Egypt भारत को यहाँ पर इनवाइट कर रहा है कि आप हमारे स्वेज नहर के पास ज़मीन लीजिए और अपना बिजनेस डेवलप कीजिए। इससे भारत को क्या फ़ायदा होगा तो आप जानते ही होंगे कि इस समय भारत यूरोपीय यूनियन और ब्रिटेन के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर बातचीत कर रहा है और आने वाले कुछ ही समय के अंदर यह बातचीत हो भी जाएगी। फिर भारत यूरोप और ब्रिटेन के साथ मिलकर एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लेगा। इसके बाद भारत का व्यापार यूरोप के साथ काफ़ी बढ़ जाएगा। भारत जमकर एक्सपोर्ट करेगा यूरोप और ब्रिटेन को और ये सारा एक्सपोर्ट होकर गुजरेगा स्वेज नहर से। और इसलिए अगर भारत की स्वेज नहर के पास प्रेजेंस होगी तो हम अपने एक्सपोर्ट और अपने बिजनेस को सुरक्षित रख पाएंगे। और अगर कोई देश इंटरफेयर करने की कोशिश करता है या भारतीय व्यापार को रोकने की कोशिश करता है तो हम ऐसी स्थिति में उनसे निपट सकते हैं। यानी स्वेज नहर पर भारत को ज़मीन मिलना आने वाले समय में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको Egypt के इस ऑफर पर क्या मानना है कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।